यहां पर है माँ का बवन से थोड़े पहले आपको यहां पर मिले जैसों आज जा रहे हैं वैसनो दिवी और वैसनो दिवी भाई दर्शन करने जा रहे हैं मा का और शेवाली मा के साथ हम लोग नहीं जा रहे हैं अब ही जम्मू से जाएंगे कट रहा होटल से लेके हर एक चीज हर एक फूर कर रहें कि बंदारा कहा लगा हर इक चीज कवर करेंगे इस वीडियो में लगार आप यह वीडियो देख रहे हुआ अभी हम लोग जैसे जा रहे हैं मय बोजाट 24 में तो आपको यह वीडियो देखने में देखने गए तो उसी बहुत ही तगला दूप है वी टिक है तेंप्रेचर सम्थिंग 36 37 को होगा और अभी हम लोग जम्मु तवी के बाहर आचुके रेल्वे स्टेशन के और यहां से बाई जम्मु तवी से रेल्वे स्टेशन से आपका बस्टेंड बहुत ही जाद करीब है मैं आपको बोलूगा से प्राइवेट टेक्सी भी मिल जाएगा जिसका टैरिक में अभी आपको बताता हूँ यह आपका जम्मू तवी रेल्वे स्टेशन के सामने आप यहां देख सकते हैं नहीं भीड़ जारी है यह बस्टेंड की और ठीक है यह सारा बस्टेंड है और प्राइवेट टेक्सी आपको यहाँ पर मिल जाता है आप यह देख सकतो बस साड़े लगे हुए एसी बस भी और नॉर्मल बस भी है तो भाई एसी बस का दाम एक सो पैंसट रुपए है आपके जम्मू तभी रेल्वे स्टेशन से कट्रा चौंक तक का ठीक है और नॉर्मल बस भाई सो रुपए है पर परसन का चलिए आए मैं आपको दिखाता हूं देख सकते हो यह बस की टाइमिंग से जो कि आप देख सकते हो यह बस की टाइमिंग ह यहां पर भढ़ा है ठीक है सरकारी बस का है एकशो पैंस अट आइसी बस का है और एक мет सो जूट नॉने आजनेसी घड़िया है एकसो पैंसंत रुपए एसी बस के लिए कट्राんで Mercy हे टक के विए थेलिए है तो साट लोग हैं तो especiallyissa. brightest ही और हमें बस का सीट में बस का नंबर दे दिया गया है और उस बस नम लोगा के चार्च बाकि बस की बात करें तो बस बहुत ही जादा साफ सुत्री थी जितने सीट थे उतने ही पैसेंजर्स को बैठाए गये थे एसी बिल्कुल सही काम कर रहा था और बस से बहुत ही खुबसुरत नज अब लोग खाने के लिए रूखें आपको दिखाते हैं कि खाने में क्या रेट पड़ रहा है यहां पर होटल स्वें ठीक है उसके बाद पिर अम लोग कटरा में होंगे कटरा चौक में फिर आपको दिखाएंग फोटल्स पर बारे में और आइडिक कार्ड के बारे पर तो सब्सक्राइब कर दिखाता हूं और यहां पर सिम कार्ड भी पर्चेस कर लेता हूं भाईया सिम दे रहे हो ना क्या डॉकमेंट लगेगा अधार नंबर लगेगा अधार नंबर और क्या लगेगा तीम समय कंप्लीट है अधार रिचार्ज के साथ अधार अच्छा और केतने दिर में सिम एक्टिवेट हो जाएगा चार मिनिट में बढ़िया अब देखो यह है 120 की थाली मेरी तड़ी है मेरे राजमा है एक मिक्स सब्जी है चावल है यहां पे और घी में लिफ्टा हुआ हमेरा रोटी है जो कि मुझे वोर्टिट लगता है और टेस्ट वाइस भाई नमस बोले हैं और यहां पे ही आपको देखो निहारी का भवन है यही निहारी का भ वीडियोस में देखा होगा आपको यहां रूम से लेके हर एक चीज का पर्चा हुआ सब कुछ यहां पे डियर आरे पाइडी काड यहां पर ही होगा अभी हम लोग कट्रा बस्टेंड से कट्रा चौक पार करें बंगंगा चेक्पोस्त के पास ही हमारा एक होटल मिला है ठी बहुत रूपसूरत है तो बंगंगा चेक्पोस्त जहां से आप यातरा की सुर्वाब करते हो वहीं पर हमें हमारा होटल मिल गया है और सबसे बड़ी बात हम लोग जब बस्टेंड जाएंगे तो भी वो लोग हमें छोड़ेंगे रेड भी बहुत ही जादा काम है हम लोग साथ लोग है और बहुत ही बड़ा है और सिर्फ देखो में ने चौबीस हो गिया है दो दिन का बारासो प्लस बारासो एडवांस जो लोग देंगे चेक आउट करते टाइंग प्लास इसमें वाइफाई भी मिलता है आपको साधी साथ वो लोग अपना छोड़ेंगे भी ठ है तो होटल का नाम और सब कुछ मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा आपको होटल दिखातों जाकर दो रुक्या है तिक यह चावी है और यह तो बहुत ही बड़ा है एक देखो डबल बेड एक है एक ट्रिबल बेड और एक हमारा छोटा बेड है सिंग प्राइज में यह यह नेखो पहाड़ वाला सीन तो तुम्हें नहीं मिलेगा यह हमारा है जो दिखता है यहां से और नीचे इनका वैन वगरा भी है जो कि हम लोग अराम से हमें छोड़ देंगे तो बहुत ही रिजनेवल प्राइज है और मैं आपको इस सब का डिटेल दे है क्योंकि मैंने बार्गेंग दिखिया है चाप लोगों ने जो यातरा परची बनाया है उसका RF ID काड यानि आपका ID काड जो बनेगा यह यहां पर बनेगा तो हमारे यहां काउंटर नंबर 2 है नजदीक तो आपके यहां जो भी काउंटर नजदीक होगा बहुत सारे काउ शुल्क बनता है यहां तरह परची और आपका अधार काड लगेगा देख सकते हैं दोस्तों अब लोगों लाइन पर खड़े RF ID काड के लिए और यहां पर काउंटर में नाम और इंफोर्मेशन पूछ रही है और यहां पर फोटो कैप्चर होके ID बन रहा है यह है हमारा RF ID काड जो हमें दिया गया है और यहां तरह कंप्लीट करने के बाद भाई आपको यह जमा कर देना पड़ेगा ठीक है या तो बन गंगा पर ही कर दीजेगा या तो हैलिपेड वगेरा पर ठीक है तो यह कंपलसरी चीज है अब हम लोग यहां पर पहुंचे हैं यह बोर्ट देख सकते हो यहां से रस्ता बढ़ता है अब हम लोग जा रहें स्टार्टिंग पॉइंट पर ठीक है बन गंगा जहां से हम लोग चेकपोश से स्टार्ट करने चलना काड हमने ले लिया है और जैमा सेरा वाली अधा चलत बाद हम लोग लग चुके हैं चेकंग के अंदर जा रहें एंट्री करने यहां पर बैग वगरा सब कुछ चेक होगा ठीक है और फीमिल का अलग से लाईन और यहां से एंट्री होगी हमारे ट्रैक की आतेमक बाइदेखो काट ले लिया जा रहा तो आते ही यहां पर देको दो रस्ते बढ़ जाएंगे एक यह जाएगा नीचे डाउन वाला जो अर्थकुमारी होते वह जाएगा और एक यह भवन को लिए जाएगा ठीक है तो यह ज्यादा शॉट है तो फिलाल तो अब लोग इसी रस्ते से जाएंगे फिर आते वह खचर का सरकारी रेट है टेल सकते हो इस यही रेट आपको देना पड़ेगा इस सब्सक्राइब प्र वाले में पर ऑढ़को घोड़े का थी सिटुडी ओइवत्ए वार्टंु teriचे अथैओ गोडे कि राना शॉप सब कुछ मिलेगा भाई सब कुछ ठीक है तो कोई तरह की दिक्कत आपको आने नहीं वाली है पूरे ट्रैक में एक दम बेफिकर होके आई है यह टेंशन लेने के दिक्कत नहीं है कि भाई यह चुड़ गया यह भूल गया तो डंटा उपर तक मिलता है भाई आपको डंटे का दाम दस रुपे पड़ेगा यह वाले पट्टी जो है इसका दाम पांच रुपे पड़ेगा बस चलते चलो आपको जगह जगह पर बैटने के लिए जगह सुविदा मिलेगी ठीक है और साथी साथ बच्चों के लिए गाड़ी भी मिलेगी देख सकते हो तो आपको दिक्कत नहीं होगी आप आराम से चल सकते हो ठीक है वैसे आमने जो ट्रैक स्टार्ट किया आड़ बजे किया है शाम के आड़ बजे नहीं नो बजे के आसपास किया है आज मतलब अरफ आईडी वगेरा में दो मिनिट आपको लग जाएंगे डंटा वगेरा यह ही आपको यहां पर देख सकते हो स्री माता रानी वैस्नोदीवी स्राइन बोर्ट के तरफ से मेडिकल यूनिट भी दिया गया है हर थोरे दूर में और यह 24 घंटे निशुल्क आपको सेवा देती है यहां पर थोरे दूर में आपको सोचाले लेडिस और जेंड्स के लिए इस भी अलग से मिलेगा तो दिक्कत आपको उसकी भी नहीं है जाए तो कैस देखो यह छोटी सी सी के जबी के लिए ठीक है हम लोग जैसे की डेली चलते हैं तो हम लोगों कोई खास फर्क नहीं पड़ा ट्रैक से लेकिन वहां मम्मी मोसा सब का भाई हालत खराब है कारण चाहिए कि थोड़ा सारा जिंदगी में थोड़ा हेल्थ को भी इंपोर्टेंस देना चाहिए बहुत ज्यादा जरूरी है अगर ऐसे कुछ ट्रेकिंग करना है बहुत ज्यादा है बाकी वहां वह लोग जूस बगएरा पी रहे हैं जूस बगएरा हका शॉप भी जगा जग वाला तो भाई कभी भी सीड़ी वाला रस्ता चड़ते टेम मतले ना वहना बहुत तकलीफ होगा स्लोप वाला ही रस्ता लिया करना हमेशा का हमेशा वाई उतरने के लिए चलो फिर भी ठीक है लेकिन अगर इससे चड़ोगे तो भाई आपके जिमेदार आप खुद और उस्टकमारी मंदीर उससे पहले देखो परता है यहां पे इन्दवरश भोजनाले स्राइन बोड के तरफ से यह भोजनाला है बहुत ही कम प्राइस में आपको यहां पे फूड प्रोवाइड किया जाता यह देख लो इसका रेट है देख सकते हो भाई इसका स्किन शोट ले लो यहां पर भाई हम लोग फूट ट्राइए करेंगे वापसी में करेंगे और यहां से भाई थोड़े से दूर में अर्थकमानी मंदिर उपर में ठीक है तब वहां पर हमारा लगबाक आधा रस्ता पूरा हो जाएगा वेज आप द देको यहां रस्ता है को जाता है डेख सकत तो बारी और यह हैं इसमें घोड़े वागेरा भी आते हैं ठीक है अब तो हैं वो तुरह कुमारी het ब्हुत Blosव क्रोंगों की अजय सकते हैं हैं तो अगर आप आर्ये हैं को सखेग瑩 के दर्शन करने तो आप यहां जा सकते हो लेकिन अर्थKुमारी के में क्या होता है 354 रुपया में आपको भाई पहुंचा दिया जाएगा इवेहकल के थुरू में भवन में ठीक है जो कि यहां से साड़े पांच किलमेटर का ट्रैक है यहां पर देख सकतों सभी को जा रहे हैं यहां पर हमने आपको बताया था यहां पर बोट लगा हुआ है अज़स्ट थोरे दूर में आपको यह मिल जाएगा ठीक है हीम कोटी मार्ग में यह मिलेगा आपको जैमात अदी दोस्तों भाई आज भी हम लोग का टोटल ट्रैक बचा है पांच किलमेटर के आज़स हमारा ट्रैक बचा हुआ है हमने जो हीम कोटी वाला जो मार्ग है उस सब्सक्राइब कर सकते हैं और अर्द कुमारी में भाई आपको बहुत ज्यादा टाइम लगेगा तो वहां पर आप जाओगे जाना वापसी में चले जाना अभी क्या करो सबसे पहले वैस्मोदी भी मार्ग के दर्शन करो उसके बाद जाओ भैरोजी कि यहां आप रोब से वीडियो में बने रहा है पर देख सकते कुछ दूर चलने के बाद यहां लंगर का आपको ऑप्शन मिलता इसी रस्ते में हम लोग जा रहा है आगे भावन की और जिस तेरा भावन बनाया मंदर विच यहां पर है मा का भावन ठीक है भावन से थोड़े दूर पहले आपको में को यहां पर मिलेगा पारवतिभवन पारवतिभवन में आप देख सकते हो जो फ़र्स्ट फ्लोर है उसमें आपका लॉकर एरिया और ने सब पूत सब्लिंट करना पड़ेंगा सब कुछ सब्समीट यहां ले लो ग्रॉन्ट फ्लोर में और सब कुछ यहां पर सब्मिट कर देना है पारवति भवन में ठीक है इसमें आपका कोई भी ऐलक्रोनिक समान नहीं जाना चाहिए बस कैस अपने पास रख लेना बाखी सारा लगेज बैग वैक सब कुछ मोबाइल तक आपको डाल देना है अब लोग चलो भाई यहां से जाते हैं जमा करके और दर्शन करने के बाद आपको बताते हैं कैसे हुई हमारी दर्शन अब इस सुबा के बज़र है साड़ेश चार अब देख सकते हैं भीड भाई लगेज आप जब दोगे ठीक एसी के जस्ट अपोजिट में देखो यहां पर बेट सॉप है ठीक है बेट सॉप में 100 रुपे का आपका नारियल मिलता है 100 रुपे का नारियल है और मतलब 100 अब देख सकते हैं वाई वितनारियल वाला सौर वाला और बाकी हम लोग अपना लगेज वगेरा फोन सहीत यहां पर डाल देता है फिर आपको अपना एक्स्परेंस बताते हैं अब देख सकतो यहां पर आपको ग्राउंड फ्लोर में जब आप पर्ची कट आओगे लोकर के लिए या क्लॉक रूम जिसको भी जो भी बोलू तो आपको अपना यातरा जो आईडी काड़े वह आपको दिखाना पड़ेगा सौर उपए आपको पर लोकर लगेंगे ठीक है जो कि आपका रिफंडेवल होगा रिफंडेवल होगा और साथी साथ आपको यह बैंड मिल और बीड़ कुछ ऐसी है बाई चलो देखते हैं कैसा फूड रहता है क्या कुछ रहता है हमारे सारे दर्शन हो चुके हैं और हम लोग दर्शन करने के बाद थोड़ा सभी को बहुत ही जादा भूट लगा है कि सभी ने फास्टिंग किया था तो हम लोग चलो जल्दी से ख करना पड़ेगा पहले अभी हम लोग अपने होटल पा गए आज है दूसरा दिन आज हम लोग फिर कट्रा जाएंगे कट्रा बस्टेंड और उसी एक सो पैसे डुपिस में एसी बस करके हम लोग जाएंगे आप चाहरे तो नॉर्मल बस से भी जा सकते हो अब आपको इहां फ्लैश होते वे दिखेगा मस्त एक्साइटिंग था भाई आज की पूरा ट्रीव जो था हमारा सब को ठक गए थे इसलिए फिर व्लॉग मैंने नहीं किया क्योंको भी समालना था तो मिलते हैं एक नहीं दिन्ने वीडियो साथ में वीडियो लाइक कर दो अगर पसंद आया है तो पुरा डिटेल हमने कवर किया है तो तब तक के लिए और एक और चीज यहां एवरेज खाने के में खर्चा आता भाई एक सो से एक सो बीस उपया बस